हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कृत भारत की परातन गाथाएं और महान संतों की वाड़ी सब्स्क्राइब करें तिलक कथाएं भाई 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 दर्वाजा खोलिए भाई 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 अरे भपा तू यहां इतनी रात गये भाई आप जल्दी से मेरे साथ चलिए क्यों कहां वो मेरे घर वो मांसी की तरफ पहले बुखार आया अब उसकी जांग में प्लेग की तरफ दो गिलेठिया होगे भाई भाई आप ही मेरा साहरा है मेरी पत्नी को बचा लीजे भाई बचा लीजे मैं उसके बिना नहीं जी कुछ नी होगा साहिं बाबा की क्रिपास से सब ठीक हो जाएगा हम साहिं बाबा के पास चलते हैं चीन्ता मत करो बपा चलो के रंपर तेरात हुझ यावजी उधिया लेने आओ चैयोकी रंच्राम अधिश्थ उधियालेने दितरात है मां धवलाओ, इस वक्त क्या बात है शामा, इतनी रात हो गए तुम सोई नहीं साही बाबा, हमारी तो रात की नीन दी उड़ गई है ये, ये मेरा छोटा भाई है हाँ हाँ, मैं जानता हूँ शामा इसका नाम बापा जी है और इस समय इसकी पत्नी पीमार है मेरी पत्नी को बचा लिजिए साही बाबा साही बाबा, आप ही हमारा साहरा है अब तो उसे कुछ नहीं होगा शामा ये उदी बापाजी को दे दो जी साही बाबा, लो बापा वो है सबका स्वामी सबका रक्षक उसकी कृपा से इसकी मांसी ठीक हो जाएगी आपकी आग्या हो, तो मैं भी बापाजी के साहँ साही बाबा नहीं, इस वक्त नहीं, कल सुबह जाना और जल्दी लोटाना, सबका मालेक एक है प्रणान, प्रणान, चलो, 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 आज़ा अरे बपा, मैं तो चाहता था कि मैं भी तेरे साथ चलो लेकिन आज तक जिस किसी ने भी साही बाबा की बात नहीं मानी उसके साथ कुछ न कुछ बुरा हुआ ही है लेकिन अब चिंता करने की ज़रूरत नहीं है साही बाबा ने कह दिया, कि तेरी बीवी ठीक हो जाएगी अब तुम जाओ, मैं सुबह आओंगा और हाँ, ये लालटेन लेते जाओ, और उस उदी को खेलाना भी और पिलाना भी, समझ गये, अब जाओ चिंता मत करना बापा जी को इस घड़ी में मेरी जरूरत थी मुझे उसके साथ जाना चाहिए था विचारा कितनी आस लेकर मुझे बुलाने आया था नहीं, ये गलत बात है मुसीबतों में अपने ही लोगों के काम आता है इंसान मुझे जाना चाहिए बापा जी मुझे रास्ते में ही मिल जाएगा मुझे जाना चाहिए इतनी रात गए ये बच्चा यहां अकेला क्यों मैठा हुआ है बिटे, कौन हो तो? और इतनी रात गए यहां क्या कर रहे हूं? मुझे नहीं पेचाना तुमने? मैं बैतार हूं ये मेरी हद है और इस हद में जो कोई भी आता है वो मेरा फोजन बन जाता है मैं साही बाबा, मैंने आपका कहा नहीं माना यह उसकी सजा है मुझे बचाईये अब मैं कभी आपका कहा नहीं टालूगा साही बाबा मुझे बचाईये इस वख मेरे पास उठी भी नहीं है साही बाबा उठी होती तो मैं तो मैं नहीं ड़ता इससे मेरे जारी उठी मान्शी के लिए बाबा जी को दे दी नहीं तो क्या यह मिट्टी तो है साही बाबा का नाम लेकर इसे उठा लेता हूं उनकी क्रिपा से यह मिट्टी भी उद्धी बन जाएगी साही बाबा साही बाबा, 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 साह आई बाबा आई बाबा आहो सुनिये जेट जी आए है साइबाबा ने भाईया को हमारे घर आने को कहा था आये भाईया आये बापा अब वंसी अरे तुम तुम बिमार थी ना कल रात ही को तो इसकी बिमारी ठीक होई आप अब आये तो अब बैठी अधा अधा कर पिलाई और उसके बाद उसके सिर पर और जहां पर गुलेठिया होई ती वहां लगाई और थोड़ी देर बाद ना गुलेठिया रही न बुखार बस उधी ने तो बीमारी को जड़ से ही निकाल दिया है है कि आफ्की आग्या हो तो अब्लस ची के साथ जाओ नहीं इस वक्त नहीं कल सुबह जाना और जल्दी लहां में अ सस़ांढ इस बाबा की कई बाके अब मेरे समझ में आरही है उल्自由 छिदंधा होगी फारभ जल्दी पर खाना तो खालीजे अरे नहीं बापा नहीं इस बना कर लाती हूं कि अ कि अ कि अ कि साही बाबा साही बाबा आओ शामा आओ आओ ते आए बेताल को मुक्ते हां कि क्या हुआ नाराज हो मुझसे हां अरे भाई क्या किया मैंने शामा आप नाड़क करते हैं अरे कर रात मुझे साफ साफ क्यों नहीं बताया कि मुझे बेताल से खत्रा है मना तो किया था मैंने कि बापा जी के साथ मज जाना बापा जी की पत्नी को ठीक ही करना था तो उसे तकलिफ होने ही क्यों दी मुझे आपका यही नाड़क पसंद नहीं पहले तो शोर बचाकर हमें आशांत कर देते हो फिर तुरंट सहायता करके सब ठीक कर देते हो क्यों करते हैं पैसा क्यों समझदार हो गए हो शामा फिर भी ना समझ बन रहे हो मैं ही साई बाबा नहीं मैं समझदार नहीं हूँ कुछ ज्यादा ही ना समझ हूँ मैं मुझे आपकी यह लिला समझ में नहीं आती कि शामा कर्मों का फल तो हर किसी को भोगना ही पड़ता है कर्म पथ तो बहुत रहस्पून है कि मैं कुछ नहीं करता है फिर भी लोग अपने कर्मों के लिए मुझे दोशी ठेराते हैं मैं तो एक दर्शक मात्र हूँ सत्ता धारी और प्रेणा देने वाला तो वो ईश्वर है और वो बहुत तयालू है बहुत तयावान है मैं ना तो इश्वर हूँ ना मालिक सिर्फ इश्वर का अज्याकारी सेवक हूँ मैं और हमेशा उनका इस्म्रण करता हूँ जो भी अपना अहंकार त्याग कर कृतिक गिता से उन पर विश्वास करेगा उसके कश्ट दूर हो जाएंगे और उसे मुक्ति प्राप्त होगी नहीं ना नहीं साइबाबा मुझे मुक्ति नहीं चाहिए सिर्फ आपके चल्डों में जगा चाहिए मुझे जगा चाहिए सबका मालेक एक है